डियर स्टूडेंट्स, Drawing की इस ऑनलाइन कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम कक्षा -दसवीं के अध्याय छः, जिसका शीर्षक है वृत्त, के अंतर्गत प्रश्न संख्या 110 को हल करना सीखेंगे। प्रश्न संख्या 110 है, एक वृत्त खींचो जो दो असमानांतर रेखाओं ए बी और ए सी को स्पर्श करे और दोनों रेखाओं के बीच दिए गए बिंदु ई से भी गुजरे। क्रिया अथवा रचना के चरण इस प्रकार हैं। हमें दो रेखाएं ए बी व ए सी दी गई हैं जो कि एक दूसरे के असमानांतर हैं। साथ में इन दोनों रेखाओं के मध्य एक बिंदु ई भी दिया गया है। सी ए बी कोण को रेखा ए डी द्वारा समद्विभाजित कीजिए। रेखा ए बी पर कोई बिंदु Q लेकर एक लंब क्यू एफ खींचिए। जो कि रेखा ए डी को बिंदु F पर मिलता है। बिंदु F को केंद्र मानकर एफ क्यू के बराबर प्रकार खोलकर एक वृत्त लगाइए। बिंदु ए व ई को मिला दीजिए।
एफ़ से लगाया गया वृत्त रेखा AE को बिंदु G पर प्रतिच्छेद करता है। बिंदु ई से EO समानांतर FG एक रेखा खींचिए। ओ को केंद्र मानकर OE अर्धव्यास के बराबर एक वृत्त लगाइए। यही वृत्त हमारा अभीष्ट वृत्त है। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम प्रश्न संख्या 111 को हल करना सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।